जय गुरु जी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि जब भी नया सत्संग वीडियो Guruji Maharaj चैनल पर अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत आ जाए और फिर आप जल्दी से चैनल पर आएँ और महाराज का दिव्य आशीर्वाद ले पाएँ, वो भी सत्संग सुनकर। जय गुरु जी आज मैं आप सबके साथ जो सत्संग शेयर करूँगा वो हमें व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त हुआ है। हमें बेहद ही अच्छा लग रहा है कि आप हमें अपनी मैजिकल जर्नी भेज रहे हैं। संगत जी, ऐसे ही अपने प्यारे प्यारे सत्संग हमारे साथ शेयर करते रहें। चाहे आप हमें व्हाट्सएप पर हिंदी में टाइप करके भेजें या फिर नोटबुक में लिखकर या फिर ऑडियो रिकॉर्ड करके। हमारी आपसे सिर्फ एक छोटी सी विनती है, जब भी आप अपना नया सत्संग रिकॉर्ड करें तो उसको एक शांत वातावरण में ही रिकॉर्ड करें। संगत जी, आज जो हम सत्संग सुनेंगे वो एक गुरु भक्त आंटी जी का है और आंटी जी अपनी पहचान गुप्त रखना चाहती है, जो हम समझ सकते हैं। चलिए आज का ये सत्संग हम आंटी जी के बोले हुए शब्दों में ही हम सब सुनते हैं। बहुत ही अद्भुत सत्संग शेयर करा है आंटी जी ने। आज आप इस सत्संग को ध्यान से और अंत तक सुने, जिससे महाराज का दिव्य आशीर्वाद आप सभी को मिल सके। आंटी जी ने जैसा सत्संग हमारे साथ शेयर करा है, वैसे ही आप सबके साथ इस सत्संग के माध्यम से आज साझा करने जा रहे हैं। इसलिए आप सभी संगत सत्संग के अंत तक बने रहना और सत्संग को बहुत ध्यान से सुनना और सत्संग को बीच में ना छोड़ें, क्योंकि सत्संग सुनने वाले का भी कल्याण होता है और सत्संग करने वाले का भी। और हो सकता है जो आप आज सत्संग सुने उससे आपको भी अपने कई सवालों के जवाब मिल जाएं। चलिए सत्संग शुरू करते हैं। जय गुरु जी।
जय गुरु जी संगत जी, मैं जोधपुर राजस्थान से बोल रही हूँ। मेरा नाम वंदना सिसोदिया है और मेरे को गुरु जी से जुड़े हुए कम से कम साल हो गया है। और मैं कैसे जुड़ी, अचानक मेरे हस्बैंड एक दिन ऑफिस आए, गुरु जी की फ़ोटो लेकर आए हमारे पास और हम तब से मैं और मेरे बच्चे हम सब गुरु जी की शरण में हैं। गुरु जी हमें ब्लेस करते हैं और गुरु जी हमारे साथ रहते हैं। मेरे से जितना होता है मैं गुरु जी की जैसा आता है मैं कलश लोटा जल भर के रखती हूँ, पूजा पाठ करती हूँ। बाकी सब गुरु जी की मर्जी है जैसा वो करवाते हैं। और मैं आप सबको मेरा सत्संग ये है कि ये बताना चाहती हूँ कि गुरु जी मुझे बहुत ब्लेसिंग देते हैं, मेरे बच्चों को बहुत ब्लेसिंग देते हैं। और मुझे अभी तक पता नहीं था कि सत्संग करना मतलब जय गुरु जी लिख दिया तो मुझे लगा हो गया, पर वो नहीं होता है। सत्संग करना मतलब अपना आपके साथ जो भी गुरुजी ने ब्लेसिंग भेजी है उसको शेयर करना दूसरी संगत जी के साथ। और मुझसे कुछ गलती हो जाए संगत जी तो मुझे माफ़ कर देना। मैं पहली बार अपना सत्संग शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ कि एक दिन मैं बताना चाहूँगी कि एक दिन मैं बच्चों को स्कूल भेजना था, जल्दी उठी और मैंने बालकनी से बाहर आई तो देखा कि मुझे गुरुजी की इतनी अच्छी ब्लेसिंग मिली कि बादलों में इतना बड़ा ओम बना हुआ मुझे दिखाई दिया।
सेकंड ब्लेसिंग ये मिली मुझे गुरुजी, मैं रोटी बना रही थी, रोटी के ऊपर मुझे ओम ब्लेस बना हुआ दिखाई दिया। और मैं जब भी कड़ा प्रसाद बना रही हूँ, गुरु जी की इच्छा होती है कड़ा प्रसाद बना के मैं गुरु जी के आगे रखती हूँ, उसमें भी मुझे ओम की ब्लेसिंग मिलती है। और हम कहीं भी जाते हैं तो गुरु जी की बटरफ्लाई कहीं ना कहीं हमें दिख ही जाती है। हमारी खुद की गाड़ी सेवन नंबर की गुरुजी ने ब्लेस किया। हम चंडीगढ़ से थे, पहले चंडीगढ़ में रहते थे, वहीं से हमने गाड़ी ली थी। हमारा गाड़ी का नंबर ही सेवन था। गुरुजी मतलब उसी इतने टाइम पहले से ही हमारे साथ हैं। जय गुरुजी, मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी शुक्राना मेरे गुरु जी गुरु जी का बहुत टाइम से मैसेज आ रहा था कि शुक्राना कर शुक्राना कर। बस कुछ वजह से टाइम नहीं मिल पा रहा था, नहीं कर पा रही थी शुक्राना, बट ये मैंने शुक्राना सत्संग है। रक्षाबंधन वाले दिन भी गुरुजी ने मुझे बटरफ्लाई के रूप में दर्शन दिए। गुरुजी हर पल मुझे बटरफ्लाई के रूप में या फिर गाड़ी के पीछे, कार कहीं भी कार के पीछे या कहीं भी दिख जाता है गुरुजी लिखा हुआ या ब्लेसिंग्स ऑलवेज गुरुजी लिखा हुआ। ऐसे ही रक्षाबंधन वाले दिन भी उन्होंने गुरुजी ने बटरफ्लाई के रूप में मुझे दर्शन दिए थे। गुरुजी ने मुझे अमृत वेले की दात बख्शी, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्राना मेरे गुरुजी। इक्कीस अगस्त की बात है, मेरे मन में डर था आ, मेरे ऑफिस की किसी बात को लेकर, और उस दिन सुबह मैं मेट्रो से जब ऑफिस जा रही थी तो मुझे गुरुजी ने बटरफ्लाई के रूप में दर्शन दिए। मैंने बटरफ्लाई देखी मेट्रो की जो विंडो होती है उसके बाहर, और जब मेट्रो से उतर के ऑफिस तक भी जा रही थी वहाँ छः सात बटरफ्लाई मेरे साथ साथ ही चल रही थी। मन बहुत खुश हो, खुश हुआ कि गुरुजी मेरे साथ है, मेरे मुँह से बस जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी निकला, और मैं खुश हो गई कि गुरुजी साथ हैं, सब अच्छा हुआ। नेक्स्ट डे भी गुरुजी ने बटरफ्लाई के रूप में दर्शन दिए। ऑलमोस्ट हर दिन ही बटरफ्लाई के रूप में दर्शन मिलते हैं। संगत जी, मैं रात को सही से सो नहीं पाती थी, मन में बहुत बातें चलती थी, बहुत सारे थॉट्स होते थे, और सुबह उठने के बाद भी कभी भी फ्रेश फील नहीं होता था क्योंकि बहुत ओवर थिंकिंग होती थी। तो एक दिन जब मैं सो नहीं पा रही थी, नेक्स्ट डे, फिर उसके जब नेक्स्ट डे मैं उठी मॉर्निंग में, उस दिन ये चौबीस अगस्त की बात है, तो मैं अपने डॉग को वॉक पर लेकर गई। गुरुजी ने मुझे बटरफ्लाई के रूप में दर्शन दिए। वहाँ भी छोटी सी येलो कलर की बटरफ्लाई थी। बटरफ्लाई वहीं पे मेरे और मेरे डॉग के पास ही घूम रही थी। फिर मैं अपनी छोटी बहन के साथ घर आ रही थी, तब भी मैंने एक कार पर जय गुरुजी लिखा देखा। गुरुजी हर पल साथ हैं, वो ये एहसास ज़रूर दिलाते हैं हमें, बस हमें समझने की ज़रूरत है। गुरुजी हमेशा साथ रहते हैं हमारे, बहुत दर्शन देते हैं गुरुजी बटरफ्लाई के रूप में। कभी मैं भूल भी जाऊँ घर से निकलने से पहले उन्हें बोलना कि गुरुजी मेरे साथ चलना, तब भी वो साथ रहते हैं।
बहुत बहुत शुक्राना है गुरु जी आपका हर चीज़ के लिए। अभी मैं गुरु जी के सामने बैठ के ये सत्संग रिकॉर्ड कर रही हूँ। आज भी गुरु जी ने मुझे बटरफ्लाई के रूप में ही दर्शन दिए थे। Guru ji thank you so much सब चीज़ के लिए। सरबत दा भला करो गुरु जी बहुत बहुत शुक्राना। जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी ये मेरा दूसरा सत्संग है। गुरु जी का आदेश है कि तुम नौ दिन नवरात्रों में नौ दिन अपना सत्संग, शुक्राना सत्संग करना है मुझे। ये गुरु जी का आदेश है। ये मेरा दूसरा सत्संग है। शुक्राना गुरु जी अनंतम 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 शुक्राना गुरु जी मैं गुरु जी का सत्संग अपने गुरु जी के मंत्र से ही शुरू कर रही हूँ। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी गुरु जी ने हम पर बहुत कृपा की है, मुझ पर, मेरे बच्चों पे, मेरे अंकल जी पे बहुत ज़्यादा कृपा करी है। गुरु जी का मैसेज आता था कि तुम्हारे बेटों के ऊपर ब्लैक मैजिक किया है, किसी अपनों ने ही किया है, तुम्हारे घर वालों ने ही किया है ब्लैक मैजिक, उनका ब्लैक मैजिक ठीक करवा, सत्संग सुन। मैंने बहुत सत्संग सुने, मैं काम करती थी तब भी सत्संग सुनती रहती थी हमेशा। घर का काम कर रही हूँ या दुकान में बैठी हूँ, कहीं पे भी हूँ, रास्ते में कहीं जा रही हूँ, कान में लीड लगा के मैं सत्संग सुनती रहती थी कि किसी भी तरह से मेरे अंकल जी का ब्लैक मैजिक, मेरे बच्चों का ब्लैक मैजिक ख़त्म हो जाए। एक बार गुरुजी मेरे बेटे पे इतना ज़्यादा कष्ट आया, किसी ने इतना भारी ब्लैक मैजिक कर दिया था कि मेरा बेटा इतना डिप्रेशन में चला गया कि वो अपने आप को बहुत मारता था। उसको कुछ भी बोलती थी, कहता था मुझे कुछ मत बोलो, मेरे सामने मत आओ, मेरे से दूर हो जाओ, मुझे कोई भी अच्छा नहीं लगता। वो अपने आप को मारना चाहता था। कभी कहता था मैं मर जाऊंगा, मैं नहीं बचूंगा, मुझे नहीं रहना, मेरे लिए कोई भी नहीं है, ना माँ है, ना बाप है, ना भाई है। मैं बहुत रोती थी कि मेरे बच्चे को क्या हो गया और क्या हो गया। लेकिन अंकल जी गुस्सा करते थे कि ये बदतमीज़ हो चुका है, इसके दोस्त गंदे हैं, ये है वो है। लेकिन मुझे पता है मेरा दोस्त गलत संगत में नहीं था, मेरा बेटा गलत संगत में नहीं था गुरुजी, क्योंकि मुझे पता है एक माँ ही समझ सकती है बेटा क्या कर रहा है और क्या नहीं कर रहा है। बाप से तो फिर भी छुपा लेते, लेकिन माँ को तो सब पता होता है कि मेरा बच्चा क्या है और क्या नहीं है। मेरे बेटे ने बहुत मुसीबत देखी, मेरे गुरु जी की कृपा, गुरु जी की मेहर। मैं गुरु जी के आगे बहुत रोती थी, गुरु जी मेरे बच्चे को बचा लो गुरु जी। मैं रात रात भर नहीं सोती थी गुरु जी।
उसको नींद की दवाइयाँ दे के सुलाती रही मैं अपने बच्चे को कि मेरा बच्चा किसी भी तरह सो जाए। बहुत डिप्रेशन में चला गया था। उसके बाद गुरुजी ने ऐसी मेहर करी, एक मुझे मैसेज आया कि हमारी कॉलोनी में जिनको मैं जानती भी नहीं थी, किसी काम वाली के द्वारा मैसेज आया कि आंटी आप वहाँ गुरुजी का सत्संग है, चलोगे? तो मैंने कहा कि हाँ मैं जाऊँगी। हालाँकि जिनके घर सत्संग था उनको मैं नहीं जानती थी। तो मैं बेटे को बोली, मैं कहा बेटा गुरुजी का सत्संग है चलेगा? कहते देखूँगा। तो कहता कि तुम लोग जाओ मैं आ जाऊँगा। फिर मेरा बेटा जब हम वहाँ सत्संग में पहुँच गए, लंगर के टाइम पे वो पहुँचा। जब आरती हो रही थी उसके थोड़ी देर पहले पहुँचा और पहुँचने के पहले कह रहा है कि वहाँ थोड़ी देर बैठा, उसने लंगर भी नहीं खाया और वो वापस आ गया। और मैं सत्संग में बैठी थी, आरती हो रही थी, मैं इसको कुछ बोली नहीं कहाँ जा रहे हो कहाँ नहीं, क्योंकि ऑलरेडी इसका मूड ख़राब था। जब घर आई तो घर आकर के बोलता है मम्मी मेरे से वहाँ बैठा नहीं क्या, मुझे ऐसा लग रहा था मुझे चक्कर आ रहे हैं, मुझे कुछ हो रहा है और मेरे को उल्टी जैसा लग रहा था और मैं वहाँ पे बिल्कुल नहीं बैठ पा रहा था मम्मी, इसलिए मैं वहाँ से उठ के चला आया, मैं किसी को कुछ भी नहीं बोला। मुझे पता था गुरुजी ने उसका कष्ट काटा है तभी उसकी ये हालत हुई है। और उसके बाद गुरुजी धीरे धीरे आज वही बच्चा मेरा गुरुजी का कहीं भी जाता है गुरुजी का ब्रेसलेट साथ रखता है, अपने गुरुजी गुरुजी करता है। कई बार गुरुजी के मंदिर जा चुका है और अभी भी कुछ भी होता है तो कहता है कि नहीं मेरी, जैसे गुरुजी ने बोला है मेरी नज़र उतारो। गुरुजी का रोज़ जल पीता है, जब दिल करता है गुरुजी के जल से स्नान भी करता है। गुरुजी ने बहुत मेहर करी, आज वही बच्चा मेरा हंसता खेलता भी है, मजाक भी करता है और कभी भी उसके मन में अब ऐसे थॉट्स नहीं आते कि मैं अपनी जान दे दूंगा। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, आपने बहुत बड़ा बहुत बड़ी कृपा करी है गुरुजी, आपने पूरे परिवार पे मेहर करी है। सच्चे पातशाह, सच्चे पातशाह, जैसे आपने हम लोगों पे आज नहीं आने दी गुरुजी, आप पे भी कष्ट ना आए गुरुजी। मैं सुनती हूँ सत्संग में कि आपके ऊपर भी कष्ट आते हैं गुरुजी, सुन करके मेरे पास शब्द नहीं होते। मैं सच बताऊँ, मैं पता नहीं, मैं ना thank you भी बोलती हूँ गुरुजी को, शुक्राना भी बोलती हूँ ना, तो मुझे लगता है कि ये तो शब्द नहीं है कि आप इतना इतनी मेहर करते हो, तो मुझे लगता है तो बहुत छोटे शब्द है, इसलिए मैं बोल भी नहीं पाती। मेरा दिल अंदर से कुछ कहना चाहता है, कह भी नहीं पाते। फिर गुरुजी को कितने बड़े तरीके से, कितने बड़े तरीके से शुक्राना करे, क्या वर्ड बोले कि गुरुजी को लगे कि हाँ मेरी कोई संगत है जो मुझे कर... शुक्राना तो एक छोटा सा शब्द है, एक कोई एक पड़ोस में भी कोई कुछ भी अगर साथ दे देते उसको भी बोलते हैं शुक्रिया। तो गुरुजी के लिए तो ये छोटे वर्ड तो मायने नहीं रखते, लेकिन फिर भी गुरुजी आपका अनंतम अनंतम करोड़ करोड़ अनंत अनंत शुक्राना गुरुजी, आपने मेरे बच्चे को नया जीवन दिया, एक माँ को नया जीवन दिया गुरुजी। शुक्राना गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, शुक्राना, अनंतम अनंतम शुक्राना।
मैं दिल्ली से बोल रही हूँ। गुरु जी माफ़ करना, मैं बताना भूल गई, मैं दिल्ली से बोल रही हूँ, मैं नाम और अपना पता नहीं बताना चाहती, लेकिन मैं दिल्ली में रहती हूँ और एक बेटा मेरा बाहर रहता है। गुरुजी उन पे भी मेहर रखना सच्चे पातशाह गुरुजी। आप हो तो मुझे किसी बात का डर नहीं है गुरुजी, मुझे पता है मेरे बस तो कुछ और नहीं बोल पाऊंगी गुरुजी। शुक्राना गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्र।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी, मेरे मालिक, मेरे सब कुछ, आप हो तो हम हैं, आप नहीं हो तो हम कुछ भी नहीं है। आज मैं शुक्राना सत्संग आप सबके साथ, संगत जी के साथ शेयर करना चाहूँगी गुरु जी के हुक्म से। ये पिछले हफ्ते की बात है, संडे का दिन था। आ, मेरे स्कूल में एथलीट्स का प्रोग्राम था। मेरी ड्यूटी लुधियाना, पंजाब लुधियाना शहर में लगी थी और स्कूल वालों ने एकदम से मेरी ड्यूटी अकेले ही मेरी ड्यूटी लगाई और मेरी वो फर्स्ट टाइम ड्यूटी लगी थी। और उसमें मैंने फोर्टीन प्लस और नाइनटीन बिलो एज की गर्ल्स के साथ सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उन सब की सारी मेरे ऊपर थी और जिनको मैं जानती भी नहीं थी बच्चों को। और सेकेंडली मेरे लिए वो सिटी भी न्यू थी, लाइक स्कूल में स्टे करना था, वन नाइट स्टे था, तो स्कूल में ही स्टे करना था, सब कुछ देखना था, जबकि मुझे उसके बारे में कोई एक्सपीरियंस नहीं था, कुछ भी नहीं पता था। तो मैं अंदर से बहुत ज़्यादा डर रही थी क्योंकि एक तो गर्ल्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ये थी मेरे ऊपर, सेकेंडली मैं जानती भी नहीं थी। तो संगत जी आप मानोगे नहीं, मैं अंदर से इतना ज़्यादा डर रही थी और मुझे एकदम से ऑन द स्पॉट ही बताया गया कि आप लाइक शाम को आठ सात आठ बजे के करीब मुझे बताया गया कि नेक्स्ट मॉर्निंग साढ़े पाँच बजे आप हमने निकलना है लुधियाने के लिए। तो मुझे कोई एक्सपीरियंस नहीं था, मुझे ये भी नहीं पता था कौन सा स्कूल, बस इतना पता था कि लुधियाना सिटी में जाना है, मुझे और कुछ भी नहीं पता था। और इतना पता था कि गर्ल्स के साथ मेरी ड्यूटी लगी है। मुझे कुछ भी नॉलेज नहीं थी, कोई एक्सपीरियंस नहीं था। मैं बहुत ज़्यादा घबरा रही थी, पूरी रात मुझे नींद नहीं आई। मैं गुरुजी से यही अरदास कर रही थी कि गुरुजी कुछ ऐसा हो जाए, या तो मेरे साथ कोई सीनियर टीचर के साथ मेरी, मैं मतलब मेरे साथ कोई सीनियर टीचर आ जाए जिनको एक्सपीरियंस हो इस चीज़ का, इस ड्यूटी का, या तो फिर मेरा नाम ही उस ड्यूटी से कट कर दो। बट ऐसा इन दोनों में से कुछ भी नहीं हुआ। नेक्स्ट मॉर्निंग जब मैं स्कूल जाती हूँ और मैं देखती हूँ कि इतनी गर्ल्स, इतनी ज़्यादा गर्ल्स, साथ में बॉयज़ भी थे, बट मेरी ड्यूटी लकीली गर्ल्स के साथ लगी।
और वहाँ जाके जब मैं टीचर्स भी देखती हूँ तो चलो मैं, मैंने टीचर के साथ थोड़ी हाई हेलो बढ़ाई अपनी और थोड़ी उनसे एक्सपीरियंस लेने की कोशिश की, थोड़ी उनसे नॉलेज लेने की कोशिश की लाइक मैं कैसे अपनी ड्यूटी को पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कैसे उसको हैंडल करूँगी सब सिचुएशंस को। बट ये था कि मुझे अंदर से फिर भी टेंशन हो रही थी क्योंकि उन लड़कियों से मैं फ़र्स्ट टाइम मिल रही थी। बट how like ठीक है, गुरुजी का नाम लेके मैं निकली स्कूल से और uh, जब शाम हुई और मैं गुरुजी से यही अरदास कर रही थी हाई गुरुजी गर्मी भी बहुत है, मैं नहीं रह सकती इनके साथ एक ही रूम में बीस गर्ल्स के साथ रहना और नीचे फ्लोर पे सोना। और गर्मी बहुत ज़्यादा उस दिन गर्मी थी और बहुत गर्मी लग रही थी मुझे और एसी रूम थे बट उन्होंने एसी का कनेक्शन नहीं दिया हुआ था। तो मैं गुरुजी से यही अरदास करी थी कि गुरुजी कुछ ऐसा हो जाए कि मैं वापस टीम के साथ वापस चले जाऊँ, मुझे स्टे ना करना पड़े। क्योंकि एक चेस की टीम भी जा रही थी और उनका हंड्रेड वन परसेंट था कि उन्होंने शाम को वापस आना है, वापस वापसी उन्होंने करनी है स्कूल बस से। तो मेरे को यही था कि मैं उसी टीम के साथ वापस आ जाऊँ, मैं गुरुजी से यही अरदास कर रही थी। संगत जी आप मानोगे नहीं, गुरुजी ने मेरी ऐसी अरदास सुनी, मैं तो खुद हैरान हो गई। जो गर्ल्स की टीम थी वो फाइनल्स तक नहीं पहुंच पाई, उनकी पोजीशन सेकंड आई, वो फर्स्ट नहीं आए, उनकी सेकंड रनर अप आई। और स्कूल वालों को और प्रिंसिपल मैम का कॉल आ गया कि वो टीम को वापस भेजो, स्टे वो टीम नहीं करेगी। और आप संगत जी मानोगे नहीं, मैंने अपनी कोऑर्डिनेटर मैम से बात की और उनसे कोऑर्डिनेशन किया और थोड़ा उनको कन्विंस किया गुरुजी का नाम लेके कि मुझे भी वापस बुलाया जाए। पर जो मेरे साथ टीचर गए थे वो एग्री नहीं कर रहे थे मेरी इस बात को। बट मेरे कोऑर्डिनेटर, पता नहीं गुरुजी ने कोऑर्डिनेटर मैम और प्रिंसिपल मैम के माइंड में क्या डाला कि प्रिंसिपल मैम उसी टाइम मुझे और वही टीचर को फ़ोन करके बोलते हैं कि कि इसको वापस भेजो टीम के साथ। और संगत जी आप मानोगे नहीं, दस बजे, दस साढ़े दस बजे रात को मैं अपने घर पर थी और मैं इतनी हैरान हुई, मुझे ऑन द स्पॉट बोला गया कि आप पैकिंग करो और आप टीम के साथ वापस जा रहे हो। मैंने गुरुजी के से अरदास की थी जो मेरी पूरी की गुरुजी ने। गुरुजी हमारी ऐसी अरदास बहुत सुनते हैं, बहुत जल्दी सुनते हैं। वो देखते हैं कि मेरी संगत को किस चीज़ की क्या ज़रूरत है, वो उसी टाइम दे देते हैं।
कई ऐसी मेरी अरदास है जो अभी तक पूरी नहीं हुई और काफ़ी देर हो गई। तो मैं सुनती हूँ, सत्संग जब सुनती हूँ या गुरु जी की कोई वाणी सुनती हूँ तो उसमें वो बोलते हैं, ये सत्संग में बोलते हैं कि अगर देरी हो रही है तो तेरे भले के लिए हो रही है, तेरा काम पक्का हो रहा है, क्योंकि मैं नहीं चाहता आगे जाके तेरे को बहुत कुछ दुख वगैरह या कुछ देखना ऐसा जैसा कोई नेगेटिव बात देखनी पड़े जो तुझे आगे जाके प्रॉब्लम हो। मैं तो यही कहूँगी कि शुक्राना गुरु जी उस दिन आपने मेरी अरदास ये सुनी, मैं अपने रात को मैं आराम से एसी में घर पे सोई और नेक्स्ट मॉर्निंग मैं मेरी वही रूटीन शुरू हो गई स्कूल की और मैंने ड्यूटी भी अपनी निभाई और टच वुड और गुरु जी की आज्ञा के साथ उनके अंग संग वो मेरे रहे। उन्होंने मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आने दी, ना खाने पीने की ना गर्ल्स की, कोई मुझे उन्होंने दिक्कत नहीं आने दी और आराम से मेरी ड्यूटी अपने आप ही रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो थी वो अपने आप ही सॉर्ट होती गई। और उस दिन मैं कोई भी अगर प्रॉब्लम देखती तो मेरे तक पहुंचने से पहले ही उसका सलूशन अपने आप निकल जा रहा, निकली जा रहा था। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी, लख लख वाय शुक्राना। मैं गुरु जी का मंत्र जाप अब करना चाहूँगी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, सारी संगत को जय गुरुजी। जो अंकल जी मेरा सत्संग शेयर कर रहे हैं उनको भी जय गुरुजी। मैं अहमदाबाद से हूँ और अ, मेरा आज शुक्राना सत्संग का सेकंड डे है। गुरु पा ने बोला था स- संध्या वेला शुक्राना सत्संग करने को, तो आज मेरा सेकंड डे है और गुरुपा के मंत्र जाप से मैं स्टार्ट करना चाहती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय, जय गुरुजी। गुरुजी अ, से जुड़े हुए मुझे ज़्यादा दिन तो नहीं हुए थे उस समय जब मैं गुरुपा का स्वरूप लेके आई थी अपने घर पे, मतलब अ, अ, मई में, हाँ मई में मेरे को ट्वेंटी फोर्थ मई को अ, मुझे पता मतलब चला गुरु जिस गुरुजी ने ड्रीम दर्शन दिया था शायद मई के लास्ट में ही, और जून में मेरे को जाना था लखनऊ, तो मैं मतलब मुझे काम था तो मैं उधर गई थी। तो उधर से आते टाइम ही मेरे को बार बार मैसेज आ रहे थे कि मैं तुझे अपने बड़े मंदिर बुला रहा हूँ। तो मैं सोचती थी कि गुरुपा का बड़ा, मैं तो जानती भी नहीं थी कि गुरुपा का बड़ा मंदिर, छोटा मंदिर या ये सब कहाँ पर है क्या है, बस इतना पता था। बहुत पहले जब 2013 में मैं दिल्ली में रहती थी तो अ, छतरपुर में गुरुजी का मंदिर है, बस इतना पता था। तो बस अ, इतना जानती थी, उसके बाद से मुझे नहीं पता था कि बड़ा मंदिर कहाँ है या फिर कुछ भी। तो इंस्टाग्राम पे ऐसे मतलब मैसेज आते थे, मतलब उसमें और टेलीपैथी के ज़रिए कि तुझे मैं अपने बड़े मंदिर बुला रहा हूँ, पूरे परिवार के साथ बुला रहा हूँ, तेरे पति के साथ बुला रहा हूँ, ऐसा सब आता था। तो मैं सोच रही थी कि होगा किसी के लिए, मेरे लिए कहाँ, मैं तो यहाँ पे आई हूँ अपने काम से, फिर रिटर्न चली जाऊँगी अहमदाबाद। लेकिन मुझे क्या पता था कि बीच में मेरे हस्बैंड सब प्लानिंग करके बैठे थे, तो आके दिल्ली में बैठे थे और फिर उसके बाद से हम मतलब हम लोग फिर मिले, लखनऊ से मैं गई और फिर हम लोग गए मंदिर। तो जाने से पहले मेरे को इतना मैसेज आ, आ रहा था, तब भी मुझे भरोसा नहीं था कि हम जाएँगे मंदिर। मतलब ऐसा था कि हाँ ट्रेन में टिकट नहीं मिल रहा है इसलिए लेने आए हैं। तो बार बार मुझे मैसेज आता था कि मंदिर आने से पहले लोटा ब्लेस करवा लेना, मंदिर आने से पहले लोटा ले, तांबे का लोटा लाना, ब्लेस करवा लेना। तो उसमें मुझे नहीं पता था ये सब बारे में। तो मैंने अपने हस्बैंड को एक बार बोला भी कि सच में गुरुजी के मंदिर जा रहे हैं, तो गुरुजी बोल रहे हैं लोटा ले जाने को। तो बोले कि यार मुझे भी नहीं पता लोटा कैसा, कितना बड़ा चाहिए। तो हम लोगों ने सोचा कि चलो रास्ते में से ले लेंगे, लेकिन अब जब उसमें गाड़ी में थे और उधर बहुत ट्रैफिक था तो कहीं रुकने का मौका ही नहीं मिला, चले गए अपने। फिर वहाँ पे गए तो आ, मुझे पता ही नहीं था कि स्वरूप कहाँ से मिलता, मुझे नहीं पता था कि स्वरूप भी मिलता है। मैं सोची थी कि लोग लेते होंगे, खरीदते होंगे। तो मैं आने लगी, मतलब हम लोग मतलब दर्शन वर्शन करके गुरु जी का और उसके बाद से लंगर प्रसाद सब कुछ वो करके और फिर अपना वापस रिटर्न आ रहे थे। तो मैंने देखा एक संगत लोग, संगत जी के हाथ में आ, मतलब एक आंटी के हाथ में गुरु जी गुरु जी का स्वरूप था। तो मैंने उनको पूछा कि ये आपको, मतलब मुझे नहीं पता था, मैंने बोला कि गुरु जी का फोटो आपको कहाँ से मिला? तो बोले कि आप पहली बार आए हो? मैंने कहा हाँ। तो बोले वहाँ चले जाओ कॉर्नर में, वहाँ पे मिलेगा। तो मैं मतलब मैं हस्बैंड को बोली कि आप यहीं पे खड़े रहो, मैं अभी गुरु जी का स्वरूप लेके मतलब <laughs> आती हूँ। तो फिर मैं दौड़ी दौड़ी गई वहाँ पे, तो मैंने बोला मुझे स्वरूप चाहिए, तो बोल रहे वो ख़त्म हो गया। मैंने कहा दे दीजिए ना, देख लीजिए ना, मैं फर्स्ट टाइम आई हूँ और बहुत दूर से आई हूँ। तो फिर तब उन्होंने दिया, बोला फर्स्ट टाइम आया? मैंने कहा हाँ। तब उन्होंने दिया तो मैं स्वरूप लेके आई, मुझे नहीं पता था। तो मैं सोच रही थी कि अभी मंदिर में सब कुछ हटा बढ़ा के और फिर उनका स्वरूप लगा दूंगे। तो मैंने ला के अलमारी में रख दिया। अब मुझे क्या पता था कि कहाँ रखना है, कैसे क्या करना है। अब जब मैं सत्संग सुनूंगी तब तो मुझे कुछ नॉलेज होगा। अभी तो नए नए जुड़े थे, तो अब धीरे धीरे तो फिर मेरे को मैसेज आता था कि मुझे प्यास लगती है, मुझे पानी पिलाया कर। तो मैंने कहा कि तो गुरुजी बोल रहे हैं पानी पिलाया करूँ, मतलब समझ में नहीं आ रहा है। तो मैं ठंडा पानी <laughs> ठंडा, सॉरी संगत जी, मैं ग्लास में वो आइस क्यूब डाल करके और ठंडा करके मैं खुद पीती थी। मुझे लगा कि गुरुजी मुझे बोल रहे हैं कि मुझे प्यास लगी थी, यानी कि मुझे बोल रहे हैं कि तुम ठंडा, मतलब तुम ठंडा पानी पियो। तो मैं ठंडा पानी पीती थी। फिर मैं मतलब चाय पी रही थी, मतलब चाय नाश्ता मतलब कर रहे थे सुबह, दोपहर में देखा तो मैसेज आया कि मुझे भी चाय पीना है। तो मैंने कहा अभी तो मैंने चाय पिया था, फिर से पीना पड़ेगा क्या मुझे? तो मुझे नहीं आइडिया था उतना। तो मैं सोचती थी, मैं जो भी आता था तो मैं सोचती थी कि गुरुजी बोल रहे हैं कि तुम करो, अपने पे इम्प्लीमेंट करो, मुझे नहीं पता था।
फिर तीसरे दिन मुझे पता नहीं क्या, क्यों ऐसा घबराहट सा होने लगा कि यार मैं मतलब गुरुजी का वो स्वरूप को मैं कबर्ड में बंद करके रखी हूँ मतलब अलमारी में तो निकाल देती हूँ बाहर। भले ही बाहर ऐसे ही रख दूँगी, अभी इसको वो नहीं करवाया है फ्रेम तो ऐसे ही रख दूँगी। फिर मैंने कहा नहीं, ऐसे रखूँगी तो मुड़ जाएगा। फिर मैंने हस्बैंड को बोला अपने कि देख लीजिए ना, प्लीज़ करवा दीजिए फ्रेम इसका। तो ये ले आके फ्रेम व्रेम करवा के लाए। लेकिन मुझे नहीं पता था कि मतलब गुरुजी का जिस दिन स्वरूप लाते हैं उस दिन कड़ा प्रसाद बनाते हैं, ऐसा कुछ भी। तो गुरुजी को पता ही था कि ये मेरी बेटी तो अभी किसको कुछ पता नहीं है, इसलिए गुरुपा ने मुझे माफ़ कर दिया। और फिर जब मुझे पता चला तो मैंने तुरंत उसी दिन कड़ा प्रसाद बनाया। और फिर उनका चंदन टीका मेरे घर में था ही, वाइट कलर का चंदन है तो कान्हा जी है मेरे घर में तो उनको टीका लगाते हैं ना तो वो है तो फिर उसी का लगाती थी। तो फिर भी एक दिन मैंने सोचा कि वाइट वाइट नहीं अच्छा लगता है, फिर येलो नहीं सॉरी येलो चंदन था तो येलो कलर का लगाती थी। तो फिर मुझे हुआ कि फिर मेरे हस्बैंड येलो वाइट कलर का ले आए तो फिर मैं वाइट वाला लगाने लगी। तो वाइट कलर का थोड़ा सा एकदम मतलब अलग दिखता था। तो मैंने कहा गुरु जी का जितना स्वरूप मैं देखती हूँ टीवी में और गाने में मतलब भजन में दिखाता है स्वरूप, तो उसमें रेड रेड टीका लगा रहता है, तो क्या वो कुमकुम का रहता है? तो मन में सोच रही थी ऐसे ही। तो एक दिन मतलब गुरुजी ने संग मतलब एक संगत जी बता रही थी कि वो मतलब चंदन टीका और चंदन और वो कुमकुम दोनों को मिक्स करके और उसमें जल प्रसाद मिक्स करके ऐसा बहुत अच्छा कलर आया, केसरिया कलर। तो मुझे ऐसा आइडिया आया कि ओ गुरुजी मुझे बुलवा रहे हैं, मुझे सुनवा रहे हैं। तो फिर मैंने भी बनाया, परसों ही मैंने बनाया, बना के रखा और वही लगाती हूँ। बहुत प्यारा लगता है एकदम, ना ही रेड है ना ऑरेंज है, मतलब बहुत प्यारा कलर आया है। तो मैं गुरु को लगाती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मतलब यही मतलब कहने का यही मतलब है कि मन में थॉट आता है और तुरंत गुरुजी तुरंत सुनवा देते हैं। अभी आ, कल की बात है, कल जब मुझे मतलब मैंने वो सत्संग सुना तो मेरे को याद आया कि एक संगत लोग बता रही थी आंटी कि उनकी बॉडी पे ब्लू ब्लू निशान हो जाते थे सडनली। तो ऐसा मेरे साथ भी होता था जब मैं गुरुजी से नहीं जुड़ी थी और उसके पहले ना मेरे भी ना पैरों में या बॉडी में कहीं भी ऐसा लगता था ना कि ऐसा ब्लू ब्लू निशान हो जाता था, जैसे कि चोट लगी हो, जैसे नहीं कोई मार देता है या फिर चोट लग जाती है तो ब्लू हो जाता है, फिर ब्लैक हो जाता है ऐसा। तो मैं जब नहाने जाती थी तो मैं देखती थी यार ये ऐसा कैसे निशान पड़ता, मुझे लगता था कि हो सकता है मेरे को ध्यान नहीं होगा, कभी कुछ सामान ऐसे हाथ पैर वैर से मैंने मतलब धक्का दिया होगा तो उसी की वजह से मेरे बॉडी पे मतलब ये निशान पड़ गया है। लेकिन अभी मैं नोटिस करती हूँ जब मैंने संगत जी का सत्संग सुना तब से मतलब जैसे ये चीज़ नोटिस करने लगी कि मेरी बॉडी पे निशान नहीं पड़ते अब। और पहले मुझे बहुत ऐसे मतलब ब्लू ब्लू ब्लैक ब्लैक हो जाते थे। तब मैं देखती थी यूट्यूब पे, गूगल पे सर्च करती थी कि इसका क्या मीनिंग होता है। तो उसमें था कि जब कोई हमें ब्लैक मैजिक करता है या ऐसा कुछ होता है तो हमारे बॉडी पे निशान पड़ जाते हैं। तो मैं बहुत डर जाती थी। और पहले मुझे ना आभास होता था कि जैसे मैं किचन में काम कर रही हूँ तो मेरे पीछे जैसे कुछ जैसे दीवार पे टॉयल वगैरह कुछ टंगी है या फिर कुछ जैसे फ्रीज है तो ऐसा फील होता था कि वो ना कोई इंसान खड़ा है, ऐसा मुझे कई बार फील होता था। तो मैं जय हनुमान जय हनुमान जय हनुमान करती थी और मतलब ऐसे ही भगवान जी का नाम लेती थी और ज़्यादा हनुमान जी का, सब लोग कहते हैं ना कि हनुमान जी का नाम लेने से भूत प्रेत नहीं आते हैं, तो ऐसा मैं मतलब वो हो जाती थी। लेकिन अभी मैंने एक चीज़ नोटिस किया है कि ना मेरी बॉडी पे निशान पड़ते हैं और ना ही अब मेरे को ऐसा कुछ फील होता है कि कुछ खड़ा है या मेरे पीछे कोई है या फिर ऐसा कुछ भी, अब अब डर ही नहीं लगता है। तो ये सब गुरु पाक की वजह से हुआ है। गुरु पाक ने तो मुझे बोला ही था कि मैं तेरी, तेरा जीवन मैंने नौवीं या दसवीं बार बचाया है। तो सच में गुरुपा ने मुझे नौवीं दसवीं ना जाने कितनी बार बचाया होगा गुरुजी ने, क्योंकि मुझे मारने के लिए तो लोग कितने तैयार रहते थे और कितने तैयार हैं। अभी भी गुरुपा कहते हैं कि जो तेरे ऊपर ब्लैक मैजिक करते थे वो अभी भी चैन से नहीं है, वो अभी भी तेरे ऊपर सब कर रहे हैं, तुझे तेरा सब तबाह करना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि तू जहाँ है अच्छे से रह रही है वहाँ से चली जाए, तुझे इतना परेशान करते हैं। तो कोई बात नहीं, जब गुरुजी जब आप आप तो थे लेकिन मैं नहीं जानती थी कि आप मेरे को मेरा हाथ पकड़े हैं, क्योंकि मुझे पता है इतना जो परिस्थितियों से से मैं लड़ के आई हूँ ना, उसमें अकेले लड़ना और अकेले रहना बहुत मुश्किल है, कोई नहीं रह पाएगा। सब गुरु पा की दया से दया थी, वही हाथ पकड़े थे और वही मुझे हर परेशानी से, हर मतलब कठिन से कठिन परिस्थितियों में से मेरे को निकाल के बाहर निकाले हैं वो और लाए हैं। तो अब तो साक्षात आप आ गए हैं, तो अब तो मुझे कोई डर ही नहीं है गुरुजी, अब तो आप खुद हैं। अब तो मुझे ऐसे मैसेज भी आते हैं ना कि तेरे ऊपर ब्लैक मैजिक किया जा रहा है, तेरे पति पे वशीकरण किया जा रहा है। अब मैं कहती हूँ गुरुजी आप देख लीजिए ना, मैं नहीं जानती, बस मैं आपका मंत्र जाप करूंगी, मैं आपको जानूंगी, अब आप उनको देखिए, मैं नहीं जानती। पहले मैं बहुत ऐसे डरती थी और अब तो जैसे सैड होती हूँ, रोना आता है, बस गुरुजी का नाम लेकर रो लेती हूँ, गुरुजी के सामने जाके बैठ के। गुरुजी मुझे कितना मैसेज भी करते हैं, मतलब टेलीपैथी के जरिए उनका मैसेज भी आता है कि तू बहुत रोती है, मत रोया कर इतना, तेरे रोने के दिन अब चले जाएंगे, अब हंसा कर, हमेशा क्यों उदास रहती है। तो गुरुजी से जुड़ने के बाद से सच में जीवन में बहुत बदलाव आ गया, बहुत एकदम निश्चिंत हो गई हूँ मैं। अब बस यही है कि इतना दिन कट गया, बस गुरुजी अब आपके सहारे कट जाए और फिर अपनी शरण में ले लीजिएगा, और कुछ नहीं चाहिए। और सारी संगत को आप खूब ब्लेस करिएगा, जो संगत मेरा सत्संग सुन रहे हैं और जो अंकल जी मेरा सत्संग शेयर करेंगे उनको भी खूब ब्लेस करिएगा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। और मैं अपना नया सत्संग के, नए सत्संग की तैयारी कर रही हूँ। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी।
संगत जी, अब हम एक गुरु भक्त आंटी जी का सत्संग सुनेंगे।
जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। नमस्कार सत्संग जी मैं अपना शुक्राना शेयर करना चाहती हूँ। I don't know Actually I am little private person मैं uh, मेरा जो कनेक्शन भगवान के साथ होता है या अलमाइटी के साथ या जो एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ होता है I am not sure how to share those feelings मुझे पता है गुरु जी मुझे हमेशा बोलते हैं, रोज़ बोलते हैं कि शुक्राना शेयर करो, शुक्राना शेयर करो बट मुझे I don't know how to share all those feelings on you know audio और maybe the video but मैं कोशिश करूँगी, मैं गुरु जी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो मुझे हेल्प करें uh, जितना शेयर वो क्योंकि गुरु जी कभी कहते हैं इतना शेयर करो, इतना नहीं शेयर करो। और um, मुझे नहीं पता मैं अपनी कैसे फीलिंग्स कैसे एक्सप्रेस करूँ या मतलब एक जो आपका कनेक्शन भगवान से है वो आप कैसे एक्सप्रेस करें वर्ड्स में। It's little difficult but हाँ मैं आपको गुरु जी प्लीज़ हेल्प मी मैं जो बोलूँ आप मुझे प्लीज़ बुलवाने में मेरी हेल्प करिए। तो आ, उस दिन क्या हुआ कि मैं आ, आ, मैंने कई सारे सत्संग सुना था I think जब भी वो कहीं जाते हैं आते हैं वो गुरु जी से हमेशा हेल्प लेते हैं और उन्हें कहते हैं कि गुरु जी आप हमारे साथ ही चलिए एज ए फैमिली मेम्बर तो you know इसी तरह से ही उनको ट्रीट करते हैं। तो जब मैं भी कभी जाती हूँ तो मैं कहती हूँ गुरु जी आज आप मेरे साथ चलना और अब अब मतलब आप मेरी सारी हेल्प करवाना प्लीज़ आज के दिन में, आप मेरे साथ ही चलना, मैं साथ ही वापस आऊँगा। तो जब भी एक्चुअली छोटे बहुत छोटे सत्संग है बट मैं स्टिल शेयर कर देती हूँ क्योंकि आ, मुझे नहीं पता मैं बड़े सत्संग किस तरह से अपने you know normal feelings को एक्सप्रेस करूँ। तो जब मैं अपने बेटे के साथ आज जा रही थी पंप मार्केट में तो एक्चुअली मेरा गाड़ी आ, पता नहीं मुझे क्यों ऐसा फील होता था कि जब मैं गाड़ी चलाऊँगी तो कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए, पता नहीं क्यों, जबकि मैं काफ़ी साल से चला रही हूँ और मैं जैसी गाड़ी ले जाती हूँ मैं वैसे ही गाड़ी लेके आती हूँ। तो एक दो बार ऐसा हुआ कि मेरे पीछे की जो बैक लाइट टूट गई मुझसे, मुझे नहीं पता किसने ठोकर मारी और मुझे एहसास तो हुआ, लेकिन जब मैं उतरी तो देखा तो बैक लाइट टूट गई थी और हमारे पास एक ही गाड़ी है एक्चुअली में। जब मैं और मेरे हस्बैंड चलाते हैं, जब मुझे ज़रूरत होती है तो मैं ले जाती हूँ, जब वो तो फिर वो तो वही चलाते हैं वैसे तो, लेकिन मुझे कभी होती है तो मैं भी ले जाती हूँ। तो वह हेडलाइट टूट गई और वो टूटे हुए भी मेरे ख्याल डेढ़ दो महीने हो गए, लेकिन मैंने घर आके नहीं बताया। मेरे को लगा कि घर में मुझे बोलेगा कि तुम जब भी जाती हो कोई स्क्रैच या टूट फोड़ करके वापस आती हो। तो उस दिन उसके बाद क्या हुआ, अगले दिन जब मैं पार्क करने लगी गाड़ी तो वो पता नहीं कैसे पिलर से काफ़ी ज़्यादा बहुत ज़्यादा डेंट उसमें लग गया। तो खैर हमारे पास का, और वही फ्रंट में एकदम एकदम फ्रंट में काफ़ी गहरा डेंट डेंट लगा, बहुत ही गंदा लग रहा वो। तो मैं मेरे हस्बैंड बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हुआ कि तूने क्या किया, ये इतने पैसे लगेंगे इसमें, कम से कम निकलवाने में बीस तीस हज़ार रुपये लग जाएंगे, पूरा पार्ट चेंज होता है, वैसे नहीं ठीक होता। तो मेरे को डर लग गया, मैंने कहा मैं नहीं गाड़ी चलाऊंगी, और इतना करने पे तीस हज़ार लग जाएंगे तो बहुत महंगाई, इससे अच्छा तो मैं ऑटो ऑटो करके चली जाऊँगी, रहना ना मैंने फिर चलाऊँ मैं मेरा मेरा थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लो हो गया बेसिकली। जबकि मैं काफ़ी सालों से चलाती हूँ और मैं अच्छे से ही मतलब चला के घर लेके आती हूँ, मेरे साथ टच ऐसा कभी नहीं हुआ। मेरे को गुरु जी के बहुत सारे एक्चुअली मैसेजेस भी आ रहे थे कि you know तुम पे कुछ किया हुआ है, तुम ये करो।
लेकिन मैं इन चीज़ों से सच में इतने थक चुकी हूँ गुरु जी बार बार बोलते तो अपने अलमारी में देखो, अपने अलमारी में देख। मैं कहती हूँ चाहे रोज़ मैं ढूंढना शुरू करूँगी दोबारा से, लेकिन मैं सच में इतनी चीज़ों से मैं एक नहीं भरे। मुझे पता है एक्चुअली कई सालों से मेरे साथ हो रही है, मुझे मालूम है मुझे आप किस कौन कर रहे हैं ये भी मालूम है मुझे। और गुरु जी से मैं हर बार यही बोलती हूँ, गुरु जी मैं कब तक बचूँ, जब वो मेरी फैमिली है, मेरे घर के अंदर ही रहते हैं, घर के अंदर रह के ही कर रहे हैं सब कुछ, मैं कैसे बचूँ, कहाँ तक बचूँ, मुझे कुछ नहीं पता। मैं ज़िंदगी भर बचती रहूँगी क्या, मैं अपनी लाइफ खुल के कम जीऊँगी फिर। मतलब हंस नहीं सकते, उठ नहीं सकते, बैठ नहीं सकते, हर वक्त डर लग रहेगा हंस दिया तो कहीं और जाके कुछ और ना कर दे मेरे ऊपर, you know वो चढ़ जाए या अच्छा खुश हमले कर दे। तो मेरे को मैं एक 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 डर में ही जीती हूँ एक्चुअली में कि मैं कहीं वो ये ना देख ले कि मैं बहुत खुश हूँ, ये ना देख ले मैं अपने हस्बैंड के साथ खुश होकर हंस रही हूँ, या मेरा बेटा मेरे को बहुत रिस्पेक्ट कर रहा हूँ, मतलब वो भी डाइजेस्ट नहीं होता। और ऐसा नहीं उनको लगता है कि मुझे समझ में नहीं आता, मुझे सब समझ में आता है, मुझे एक एक चीज़ समझ में आती है कि कब कहाँ पे क्या हो रहा है। तो हाँ, खैर मुझे पता है वो तो गुरु जी की भी मेहर है कि मुझे बहुत ज़्यादा टेलीपैथी के थ्रू समझ में आ जाता है। और ये अभी सुनिए ऐसे कई सालों से हो रहा था, आठ नौ साल दस साल शायद। तो मैं कभी भी इनके सामने हंसती नहीं हूँ, एक ही घर में रह के, जबकि घर भी हमारा ही अपना ही है, मैं हंस नहीं सकती, मैं अपने पति के साथ बैठ के हंस के दो बातें नहीं कर सकती। हमने मेरा बेटा मुझे प्यार कर ले, मुझसे प्यारी बातें कर ले, मेरी तारीफ़ कर दे तो बस तन बदन में आग। और वेरी नेक्स्ट ईयर वेरी सेम डे घर में कलेश किसी ना किसी बात का या कुछ ना कुछ करते हैं इमीडिएट बेसिस में। ये मुझे शुरू से ही पता है, चाहे मैं कितनी भी खुश क्यों ना हूँ, लेकिन मैं कभी भी एक्सप्रेस नहीं कर सकती। पता ना बंदा घर आके बस खुशी से शेयर करता है, आज ऐसा हुआ, ऐसा हो गया या वैसा हो गया, मैं बहुत खुश हूँ। मैं अपने एक्सप्रेशंस दिखा ही नहीं सकती, मैं अपने घर की खुशी अपनी खुशी अपने ही घर में नहीं दिखा सकती। लोग कहते हैं ना लोगों से बच के रहो, दूसरों को शेयर मत करो, ये मैं अपने ही घर में नहीं दिखा सकता। जैसे हम कितना भी हंस रहे हो रूम के अंदर, लेकिन बाहर जाके मुँह बंद करके बाहर निकलना पड़ता है कि वो मुझे पता जाए, ऐसे ही इनको पता चलेगा वो खुश है। मतलब इमीडिएट बेसिस में कुछ ना कुछ होगा, या तो वो खुद क्लेश करवाएंगे या वो कुछ पीछे से होगा अटैक। और इनको लगता है कि मुझे नहीं पता चलता, मुझे सब पता है। वो पैटर्न सालों से चला आ रहा है, वो तो खैर मुझे पता ही है इस बारे में। इनको लगता है अच्छा ये ऐसा कर रही है, अच्छा देखो ये कर। और, और मैं एज बताऊंगी तो आप शॉक हो जाओगे, seventy six is the age जो ये करते हैं। और मेरे को गुरु जी फिर रोज़ मैसेज देते हैं, बेटा ये बच के रही, बेटा तेरे साथ ये हो जाएगा, किसने किया तेरी हेल्थ पे। मैं कहूँ गुरु जी मैं थक चुकी हूँ, मैं इन चीज़ों से अब कितना बचूँ, मैं कहाँ तक बचूँ, मैं बताओ कि ज़िंदगी में मैं बच के तुम लेके हैं लोगों के साथ।
तो मैं ऐसे मैं गुरु जी का वैसे ही बोल रहा हूँ तो मैं बस मैं अभी मेरे को ये अंदाज़ है कि बस मैं अब अलग रहना चाहती हूँ ताकि मैं अपनी लाइफ अपने हिसाब से जी सकूँ। एटलीस्ट मैं खुशी से अपने आप अपने आप को एक्सप्रेस खुश तो रह सकूँ, मैं कम से कम मैं अपनी फैमिली से दो हंस के बात तो कर सकूँ। हम, मैं क्या मेरे हस्बैंड भी नहीं कर सकते क्योंकि उनको भी पता है ये करते हैं कुछ। उनको ये लगता है कि ये दोनों लड़ाई करेंगे, किसी ना किसी बात को लिए क्लेश करेंगे, फिर उन्होंने देखा कि हम खुश हैं। खुश होके दो बातें कर रहे हैं। उनको ये, इनको तो ये पता है कि दोनों इनसिक्योरिटी में लड़ाई करेंगे, कुछ करेंगे तो सेवेंटी सिक्स एज है इन दोनों। अब मुझे पता है वो करते नहीं, कुछ और भी बहुत कुछ करते हैं, वो मुझे सब पता है। और ये चीज़ अब मैं इतने सालों से जब मैं ऑब्जर्व करती हूँ तो मुझे पता चलता है कि ये बहुत सालों से हो रहा है, करीबन करीबन दस साल। मतलब मुझे ये, मुझे अंदाज़ा तो था, मैंने एक्चुअली शुरू शुरू में कि एक दो पंडित को दिखाया था, उन्होंने मुझे बोला था कुछ करते हैं। फिर मेरी फ्रेंड ने कहा अरे ऐसे ही बोलता है पंडित, ऐसे सब मुझे बोला था, मैं नहीं मानती बात हो। मैंने कहा चलो हाँ यार बात सही है, छोड़ देते हैं। लेकिन उसके बाद ना मतलब आप जब एक्सपीरियंस करने लगते हो तो आपको सेंस आ जाते हैं ना कि कुछ तो अनयूजुअल है, कुछ तो अलग है। तो मुझे अंदाज़ा था ये तो है ये बात, लेकिन वो कैसे है। फिर जब मैंने धीरे धीरे ना अपने आप को सोचा कि तब मुझे इंसिडेंसेस, काफ़ी सारे इंसिडेंसेस याद आने लगे। फिर धीरे धीरे जब मैं गुरु जी से जुड़ी तो गुरु जी ने मुझे बहुत बोला। अब मुझे लगता है कि वह है वो ब्लैक मैजिक बहुत स्ट्रॉन्ग किया है। अब भी उन्होंने ब्लैक मैजिक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर, मैं बहुत ज़्यादा बीमार रहने लग गई। और क्या कहते हैं, मुझे मतलब मेरे मेरा दिमाग चलना बिल्कुल बंद हो गया। जब अति हो गई ना तब गुरु जी ने मेरा हाथ थामा और उन्होंने बोला कि बेटा तेरे पे बहुत ज़्यादा ब्लैक ब्लैक मैजिक है, तो ये कर, तो वो कर, तो ऐसे कर, जो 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 गायब गुरु जी ने मुझे बोले वो मैं एक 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 उपाय नहीं सारे किए। जैसे जैसे मुझे गुरु जी ने बोला कराई बोले, और जैसे जैसे मैंने किए कि हनुमान जी को सात बार हनुमान चालीसा करा, शनिवार दिया सब मैंने वो सब करना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा हाँ यहाँ पे यहाँ पे दान दो, वहाँ दान, सुबह उठ के पूजा करो, ये मैं मैंने सब कुछ करना शुरू कर दिया। क्योंकि डेढ़ दो साल से बहुत ज़्यादा एक्टिव था ये सब कुछ, मतलब इतना ज़्यादा कि मेरा दिमाग चलना बंद ही हो गया ऑलमोस्ट। तो जब गुरु जी ने मेरे को बहुत ज़्यादा मैसेजेस दिए ना, तब मेरे को जब मेरे को डाउट्स है ना वो सारे रिकन्फर्म होने लग गए कि ये बात सच है। अब गुरु जी मुझे वाकई जब से बचा रहे हैं और वो बोल रहे हैं कि क्या किया है ब्लैक मैजिक तो किया ये किया, मैं आपको ऐसे एक बात बताना चाहती हूँ, पता नहीं वो क्यों मेरे मन में आ रही है या फिर बिजी में नहीं जा रही है तो मैं वो शेयर कर देती हूँ। क्या हुआ कि जब मेरी शादी का तीन साल के करीबन ही हुए थे तो जो फेरों की जो चुन्नी होती है ना, जो फेरों के टाइम पे लाल चुन्नी ससुराल वाले देते हैं हमारे यहाँ पे तो वो ना मैं एक जगह पे रखती थी फिक्स प्लेस पे, एक सूट केस था बड़ा, उसके बाहर वाले पॉकेट में ना पैक करके तो खाली वो करवा चौथ करवा चौथ पे मैं यूज़ करती थी खाली पूजा के टाइम पे, और मैं वही पैक करके फिर वापस रख देती थी। मतलब काफ़ी हैवी सी चुन्नी के घुंघरू लगे हुए थे ये सब। तो जब मैंने करवा चौथ आने लगा ना तो मैंने कहा चलो मैं ऊपर से सारा सामान निकाल के ना रख देती हूँ सामने, सेम डे प्रॉब्लम ना हो। तो मैंने देखा तो वो ना वो चुन्नी वहाँ थी नहीं। ये बात बताऊँ मैं बहुत ही पुरानी है, अब आप कहोगे इतनी पुरानी बात है और ये बात है सच ही पुरानी है, दस नहीं, इस बात को तकरीबन दो हज़ार दो हज़ार तेरह की बात होगी, दो हज़ार तेरह की बात है। और मैंने कहा ढूंढा उधर ढूंढा मुझे कहीं नहीं मिला, मैंने कहा ये कैसे हो गया। फिर मुझे याद आया मेरे एक फ्रेंड ने ना पिछले साल एक फ़ोटो खींची थी, क्या पता उसमें उठाया नहीं था या कहीं रखा गया या कहीं ड्राई क्लीनर को दिया, वहाँ से नहीं आया, कहाँ गया। तो मैं अपनी फ्रेंड के घर गई, मैंने कहा दिखाई ज़रा फ़ोटो दिखाना मुझे एक बार। हमने सारी फ़ोटो वगैरह देखी, उस फोटो में कहीं पे भी वो चुन्नी नहीं थी। तो मैंने कहा अच्छा पिछले साल तो हमने चुन्नी यूज़ नहीं करी। मैं घर वापस आई, मैंने कहा वो चुन्नी इतनी इंपॉर्टेंट थी, मैंने तो ड्राइविंग मैंने पिछले साल नहीं पहनी तो यानी ड्राइविंग करने में नहीं दी होगी। गई कहाँ गई कहाँ, मैंने पूरा घर छान मारा, सारी अलमीरा ऊपर नीचे बेड के नीचे ऊपर, हर सूट केस खोल दिए, ये सब कर दिया, वहाँ सूट केस से सारे जिप्स खोल के दे दी, नहीं मिला। मैं बिल्कुल ही मैंने सरेंडर ही कर दिया यार, मुझे नहीं पता कहाँ गया, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट चुन्नी होती है, वो आपके पास होनी चाहिए। तो मैंने कहा क्या करें, मैंने कहा किसी को पता चले तो मेरे पीछे पड़ गई है, चुन्नी कैसे गायब हो गई, मतलब इतनी इंपॉर्टेंट होती है वो चुन्नी। तो मैंने क्या किया कि मैंने आ, मैंने बहुत ढूंढा, मैं थक के हार गई। मैंने कहा हे भगवान कुछ भी चमत्कार कर दो, और मुझे चुन्नी चला दिला दीजिए प्लीज़। और मैंने छोड़ दिया। मैं एक्चुअली ढूंढना शुरू किया था पंद्रह दिन पहले करवा चौथ में। तो हुआ क्या कि मैंने किसी को भी नहीं बताया। मैंने ना फिर धीरे धीरे फिर ढूंढती रही, थोड़ा बहुत ढूंढा, थोड़ा ढूंढा, नहीं मिला। हाँ, करवा चौथ की दो दिन पहले की बात है। मतलब मैं बहुत भोली थी, मैंने इन बातों पर मुझे पता नहीं था कि कोई करता भी है, करता है, लेकिन ये नहीं पता था अपने घर वाले करते हैं। मतलब इतने वो फैमिली मेम्बर है, मतलब ऐसा मुझे तो पता है कि फैमिली मेम्बर भी ये काम करते हैं। तो मैंने जब ढूँढने लगी तो मेरे को अब उसी जगह, उसी सूट केस की उसी चेन में वो चुन्नी मुझे वापस मिल गई। उसी से जिस जगह पे मैंने सौ बार ही चेक किया, वो मैं शांत हो गई। मैंने कहा ये कैसे पड़ी है, ये तो मैं हज़ार बार ही चेक किया।
अब तो उस वक्त मैं खैर बहुत ज़्यादा भोली थी, मुझे कुछ दिन दुनिया में कुछ नॉलेज नहीं कि भाई अपने घर वाले यहाँ तक ये दोनों भी कुछ कर सकते हैं। तो अब जब मुझे गुरु जी की बातें याद आते हैं ना, मैसेज तो मुझे याद आता ही वो चुन्नी वहाँ से गायब हुई थी। और जब मैं ढूँढने लगी तो नहीं मिले और उसके बाद मुझे उसी जगह से वापस मिली। और मैंने इतना ढूंढा ना उस जगह पर पचास बार दोबारा से खोल खोल के सूट के उतार के देखा है। तो ये और क्योंकि मैं तो खैर कभी घर पे नहीं हूँ तो इनको मेरा तो उनके एक्सेस है ही है कि घर में रहते हैं। इस फ्लैट में ही रहते हैं आप फिर नहीं ये तुम्हारा ऊपर नीचे घर है तो। तो मुझे नहीं पता मैंने क्या किया और कहाँ भी यूज़ किया, क्या नहीं किया, मुझे नहीं मालूम इन बातों का। खैर मैं घर एक ही है, ऐसे ही घर में रहते हो, मैंने वो चुन्नी या कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकते हैं। मेरा मम्मी का सामान, चुन्नी, चूड़ी, मेरे बाल सब कुछ एक कमरे में अवेलेबल है, कुछ भी यूज़ कर लो। हम बाल झड़ते ही हैं, तुम उठाते हो, लेकिन फिर भी इक्का दुक्का छोटा मोटा तो रह ही जाता है ना कहीं ना कहीं। तो अब उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे ऐसा स्ट्रॉन्ग फीलिंग होता है कि इन्होंने कुछ मिसयूज़ किया था उसको। अब तो कि अब मुझे गुरु जी के इतने मैसेजेस आते हैं, अब मुझे वो रिकॉल होती ही बातें। और एक दिन सात साल पहले ही मतलब मैं तो मेरे को लगता है कि ना थोड़ा बहुत बच्चों को सिखाना भी चाहिए। मेरी मम्मी खुद बहुत बोल रही थी, उन्होंने नहीं सिखाया, तो इसलिए हमें भी नॉलेज नहीं है इन बातों। सात आठ साल पहले ना इन्होंने मुझे कुछ चीज़ दी और मैं इसमें धागे धुए ये वो, और इसने कहा ना मेरे से ही मेरे रूम में रखवाया कि तुम्हारे ना पूजा कराई थी, ये तुम रख लो। हमने रख लिया। और ना मेरे को बहुत प्रॉब्लम्स आने लग गई हम दोनों के बीच में, बहुत लड़ाई झगड़े ये वो, मतलब कि बस घर में रह रहे हैं इसमें कुछ नहीं टाइप। और बड़े मतलब जैसे कि अनजान एकदम अलग घर में अलग अलग दोनों जीना जीवन जी रहे हैं, कोई मतलब नहीं किसी को किसी से है। अपने माँ बाप के साथ ही बैठे हैं सुबह से शाम तक, हमसे कोई ना बच्चे से कोई लेना देना नहीं। तो बड़ी प्रॉब्लम, तो मैंने इतना बहुत परेशान सी हो गई ना कि भाई कैसा जीवन है ये, कि मैं किसको क्या बताऊँ कि मतलब हम दोनों के बीच में कुछ है ही नहीं, प्यार भाव या कुछ है ही नहीं, कोई मन में क्या है क्या नहीं है, क्या शेयर, कुछ भी कोई मतलब ही नहीं है। तो मैंने सोचा मैंने किसी पंडित को दिखाते हैं भाई क्या है ये, मतलब कुछ फीचर है अभी या बिल्कुल कुछ भी नहीं है, मतलब क्या है मतलब। वो तो मुझे पता है कि माँ बाप भड़काते हैं, पर ये नहीं बताता मुझे वो कुछ करवाते नहीं है, भड़काना अलग चीज़ होती है, करना अलग चीज़ होती है। तो मैंने पहले तो उसने मैं आंटी को बोला, मैंने कहा आंटी कुछ ना ऐसी चीज़, उन्होंने आंटी ने मुझे कुछ ऐसी चीज़ पड़ी हुई रूम में, तो आंटी ने बोला बेटा एकदम उठा के ना उसे इमीडिएटली सबसे पहले रूम से बाहर फेंको। तब फिर ना मेरे को लगा यार भगवान की चीज़ है, ऐसे कैसे फेंक दूँ ये वो। मैं इतनी बोली थी कि जानने के बाद भी नहीं मैंने फेंका। मैंने आंटी के बोलने के बाद भी तीन चार महीने बाद उठाया और उसको मंदिर में रख के आ गई। मंदिर बाहर घर के बाहर वाले जो मंदिर होता है, पर आज यहाँ पे चीज़ों की बात है। और आप मानोगे उसके बाद चीज़ों में इम्प्रूवमेंट आना शुरू हुई। फिर क्या हुआ, नहीं नहीं नहीं, पैसा नहीं, मैंने मैंने अपने घर के मंदिर में रख दिया क्योंकि मेरी हिम्मत ही नहीं हुई थी। मैं ये पूजा की हुई चीज़ वो घर के घर से कैसे फेंक दूँगा। फिर जब हम वो घर से कहीं और शिफ्ट करने लगे किराए के किराए के मकान से दूसरे घर में तो मेरी मदर इन लॉ कहती ये मंदिर में ही क्यों रखा है? तो मैंने कहा तो पूजा के सामान है, बर्फों में थोड़ी भी रखे जाते हैं, ये तो मंदिर में होती है, तो मंदिर में रख दिया। तो मैं शौक हो गए। हम्म, कहते नहीं इसको प्रभा की चीज़ों में रख है। मैंने कहा इसको तब समझ में आया कि जो इसको दिया था इसने हटा दिया, तब दोनों की बन जाती है। फिर मेरे मदर इन लॉ ने दोबारा अटैक कराया अभी एक दो साल पहले। उसके बाद मतलब दो साल पहले हमने यहाँ शिफ्ट किया है, तभी इसको पता चला ना कि ये जो कराया था तभी तो इनकी बन रही है दोबारा की है, तो इसने दूर से निकाल दी। उसको दो साल पहले बाद में फिर इसने कुछ करवाया और हम लोग तब से मैं बहुत ज़्यादा बीमार रहने लगी, पढ़ाई हाल मतलब अति कहते हैं अति हो जाना, बिल्कुल लिमिटेशन मतलब क्रॉस ही हो जाना, मतलब मेरे हाथ में है ही नहीं कुछ भी जैसे ऐसा। तब मेरा गुरु जी ने हाथ थामा, मुझे धीरे धीरे बताना शुरू किया। मुझे इतने मैसेजेस आने लगे कि मैं दिन में मैं आठ आठ दस दस सुनती थी सत्संग एक एक घंटे के, और मुझे तब सब चीज़ें रेजोनेट होने लगी तो मुझे समझ में आने लगी कि अच्छा ये है, अच्छा ये, अच्छा ये है, अच्छा वो चीज़ है। फिर मुझे पब्लिक सेंस ही आने लग गई और मतलब मेरा इतना बुरा हाल कर दिया था कि मैं सुबह उठ के आज से दो साल पहले मैं सुबह उठ के डेली पूजा करती थी विदाउट फूड, मतलब नहाना धोना पूजा करना और सूर्य को अर्घ देना मेरा रूटीन था। अभी दो साल से मैंने मंदिर ही नहीं साफ किया अपना, मैंने पूजा ही नहीं करी। मैं सुबह उठ के तीन तीन चार चार दिन नहाती ही नहीं थी क्योंकि मेरी बॉडी मुझे अलाउ नहीं कर पा रही थी सब करने में। फिर जब मुझे गुरु जी के मैसेजेस आने लगे तो मेरी इंद्रियाँ पड़ी कि भाई अब ये चीज़ है और तुम्हें इंटेंशनली हिम्मत करनी है, उठना ही, नहा धो के पूजा करनी है, हर रोज़ करनी है। तब मैंने अपना मन बांधा और मैंने कहा हाँ आरती, मैं हाँ बेटा अब तुझे करना ही करना है, उठ। और you know गुरु जी का सहारा और आपको शक्ति मैंने फिर शुरू किया। हनुमान चालीसा मैंने पढ़नी शुरू करी, वो एकदम शाम हो गई, सुबह के पढ़ने के सब बैठ गए सुबह सुबह। अब मैंने जब हनुमान चालीसा पढ़ने लगी पढ़ने लगी पढ़ने लगी पढ़ने, मुझे सच में टच हो गुरु जी की कृपा से अब ये बहुत इम्प्रूवमेंट लगता है। लेकिन मुझे अभी भी छः सात महीने हुए इस बात को, अभी भी मुझे गुरु जी के मैसेज आता है, बेटा उसने दोबारा किया है, बेटा उसने तेरे कमरे में फिर रखा है। वो यूँ हुए मैं चुप हूँ, कहा था किस अपनी पूरी ज़िंदगी में बचती रहूँगी यार। एक तो होता है कि आप किसी से बचो कि वो आपके घर से बाहर रहता है, वो आपके घर में रहता है, मैं कैसे बचूँगी, मैं कैसे बच सकती हूँ, क्या करूँगी, मुझे कुछ नहीं पता। मैंने कहा मैंने आप पे छोड़ दी है, अब मैं कोई उपाय भी करूँगी मुझे नहीं पता। हाँ मैं हनुमान का पैसा ज़रूर बोलती हूँ और मैं मैं जल प्रसाद रखती था सोती थी वो हनुमान जी का पढ़ती।
मैं गुरु जी का मंत्र जाप, मैंने कहा गुरु जी मैंने आप पर सब छोड़ दिया, अगर मुझे जीना है तो मैं को जीनी, मुझे मरना है तो मुझे मरना, मैंने आपको ऊपर छोड़ दिया। जहाँ तक मुझे सोल्यूशन समझ में आता वो ये है कि ये हम इन लोगों से बहुत कहीं बहुत दूर चले जाए, यानी हम अपनी शांति के जीवन जी सकें। इनके साथ रह के मैं अप, अपनी लाइफ जीना तो मतलब हम जी नहीं सकते इनके साथ। ये चुप रहते हैं, शायद और आज कुछ करते हैं और बहुत कुछ होता है। अब मुझे समझ में आता होता नहीं है। मैं सोचती ये दोनों चुप कैसे हो गए, पहले तो ये दोनों लड़ते थे मुँह से, फिर काफ़ी सालों से ना चुप हो वो नहीं कोई हुआ है इसमें हर का फ़ोन को फिर तो मुझे पता चला मैं दोनों में चेंज नहीं आया, वो अब मुँह से नहीं लड़ते, वो किसी और तरीके से लड़ते हैं। वो ये तरीका ये था जो मुझे समझ ही नहीं इतना टाइम लिया, मुझे अब जाकर समझ में आया। तो अरे तो मैं अब जब भी मैं कभी बाहर जाती हूँ, मतलब मेरे को ऐसा लगता है मेरा एक्सीडेंट होने वाला है, कभी मुझे कुछ लगता है, कभी मुझे कुछ लगता है। अब अब मुझे समझ में आता है मुझे वो क्यों लगता है। तो बस मुझे से लिए एक गुजारिश है बस मुझे पता आपके सारे मैसेजेस आते हैं और मुझे पता मैं शुक्राना भी करनी भी लेकिन गुरु जी ने मैं अब मैं थक गई हूँ इन सब चीज़ों से। बस मुझे इतनी मैं मेरे को बस दूर आप पर मैंने पे छोड़ दिया। अब मैं उपाय भी करके थक चुकी हूँ। मैं बस आपका मंत्र जाप, मैं सिर्फ गुरु जी के मंत्र जाप करती हूँ, उनका जय प्रसाद रखती हूँ, हनुमान चालीसा पढ़ती हूँ, सुबह हनुमान चालीसा चलाती हूँ अपने कमरे में और रात को शाम को भी कोशिश करती हूँ चलाना। सुबह उठती हूँ, उठते से ही जब तक नाश्ता नहीं हो जाता दस साढ़े दस तक मैं मेरा बैक टू बैक चलता रहता हनुमान चालीसा या फिर उनका ये पंचमुखी हनुमान बाण मैं चलाती रहती चलाती रहती चलाती रहती हूँ। उससे मेरे को फ़र्क तो है लेकिन अब परमानेंट है मुझे नहीं मान। जैसे मेरे को जी कहते हैं बेटा तेरे पर अटैक किया है बेटा, तेरी तेरी हेल्थ पे ये हो गया, तेरे इस पे ये हो गया। अब मुझे समझ में आता है कि सब कुछ कहाँ से कहाँ से चल रहा है ये सब कुछ। और ये लोग ना बहुत निश्चिंत होकर बैठे हैं, वो कमाल है जो ये लोग खाने को दौड़ते थे शांत कैसे हो गए? शांत ऐसे नहीं है। उसका आंसर मुझे अब मिला जब गुरु जी से कनेक्ट, मैं गुरु जी से कनेक्ट हुई तो वो ये, ये कुछ और कर रहे हैं। कोई बाहर का बंदा हो तो मैं उससे लड़ लूँ, मैं अपना परिवार बचा लूँ, खुद बचूँ कैसे भी, मैं उससे बात ना करूँ, उसके घर ना आना, वो मेरे घर में रहते हैं, मेरे को आदमी के पक्ष वो मेरे घर रहते हैं, एक ही फ्लैट है मेरे घर में, रूम की एक्सेस है उनका, सब कुछ है, मैं कहाँ तक बचूँगी ये तक से। तो मैं मुझे पता है गुरु जी के इतने मैसेजेस आते हैं, जैसे मैंने अब गुरु जी पे अपना पूरा सरेंडर कर दिया कि अब जो होगा वो आपकी मर्ज़ी से यार, हम मैं मुझे मैं अब थक चुकी हूँ, मैं और नहीं कुछ करना चाहती। तो अब मैं जब भी कभी कहीं जाती हूँ तो मैं ज़रूर गुरु जी को साथ लेके जाती हूँ, कहती गुरु जी प्लीज़ मैं आप मेरी हेल्प करा रही है, इसमें मेरे साथ चलिए आप। और मैं जब वापस आती हूँ तो मुझे लगता है कि ये सारा गुरु जी ने ही सारी हेल्प करी है। और आज और मैं जब भी बोलती हूँ गुरु जी प्लीज़ मुझे अपनी प्रेजेंस प्लीज़ शो करिए, और विश्वास भी करोगे मैं अगर आपको बताऊँ, मेरा और मेरा जो ऑफिस है वो टेंथ फ्लोर पे है। उससे पहले मैं उससे भी ऊंची फ्लोर पे बैठी थी, सिक्सटीन फ्लोर को। आप मानोगे नहीं, सिक्सटीन फ्लोर पे मुझे तितली दिखी, तितली तितलियाँ दिखी। मतलब हमारा ग्लास के मतलब बाहर अगर आप देखो विंडो से बाहर, तो मैं देखूँ मैं बड़ी हैरान हो जाती। तो तब मैं वहाँ गुरु जी से मिल उस टाइम से अभी डेढ़ साल पहले तो नहीं मिली, जोड़ी थी, तो वहाँ तितलियाँ सिक्सटीन फ्लोर तक दिखाई देती थी मुझे। तो मैं कहूँ कमाल है, तितली इतनी ऊँची में उड़ जाती होती है, ये तो कमाल है। फिर अब जब मैं गुरु जी से जुड़ी हूँ ना तो मैं टेंथ फ्लोर पे बैठती हूँ, तो हाँ दूसरे ऑफिस में बैठते हुए, तो वहाँ पे भी टेंथ फ्लोर ना पूरी तितलियाँ मुझे दिखती हूँ मैं विंडो के सामने जब भी मैं बाहर देखती हूँ तो। अब मुझे मेरे को विश्वास नहीं हुआ कि तितली इतनी ऊँची उड़ जाती है, यूजुअली मैं तो नीचे ही देखी है। तो खैर वो तो गुरु जी होते हैं, वो मुझे अब समझ में आया इन गुरु जी से जुड़ने के बाद। तो sir ji thank you so much मुझे अपनी प्रेजेंस हमेशा दिखाने के लिए। Thank you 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 so much. Thank you satsang ji. You wish and I should just never be in church this being church always like a
संगत जी, अगर आपको आज का सत्संग अच्छा लगा हो तो आप इस सत्संग को और संगत के साथ ज़रूर साझा करें, जिससे वो भी महाराज का दिव्य आशीर्वाद प्राप्त कर सके। जय गुरु जी।